Hey guys, Pro Kabaddi Season 10 का ऑक्शन कंप्लीट हो चुका है एंड पुनेरी पलटन की टीम ऑक्शन से पहले ही बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम दिख रही थी एंड ऑक्शन के बाद और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम बन चुकी है। आखिर कौन कौन से प्लेयर्स ऐड हुए हैं इस वीडियो में आपको पुनेरी पलटन का पूरा स्क्वाड बताने वाला हूँ Pro Kabaddi Season 10 के लिए। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा। एंड मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उससे प्रेस कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं रेडर्स के साथ। तो यहाँ पे पुनेरी पलटन की टीम ने ऑक्शन से पहले ही अच्छे खासे प्लेयर्स को रिटेन कर लिया था, जो यहाँ पे पंकज मोहिते, असलम इनामदार, मोहित गोयत, आकाश शिंदे, आदित्य शिंदे एंड एक नितिन कुमार है जो यहाँ पे नॉमिनेटेड एनवाईपी है। तो पुनेरी पलटन के ये रेडर्स रहने वाले एंड ऑक्शन में पुणे की टीम ने एक भी रेडर को नहीं खरीदा है। डिफेंडर्स की बात की जाए तो डिफेंडर्स में पुणे के स्क्वाड में देखने को मिल जाएंगे अभिनेश नटराजन, गौरव खत्री, संकेत सावंत, बादल सिंह। तो ये वो डिफेंडर्स है जो यहाँ पे रिटेन हुए। अभिनेश राइट कवर के डिफेंडर, यहाँ पे गौरव खत्री राइट कॉर्नर के defender, Sanket Sawant left cover के डिफेंडर, बादल सिंह लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर। एंड नॉमिनेटेड एनवाईपी की बात की जाए तो यहाँ पे तीन डिफेंडर्स को पुनेरी पलटन की टीम ने साइन किया है, जो यहाँ पे तुषार है, दादासो पुजारी है एंड वैभव कामले है। दादासो पुजारी यहाँ पे राइट कॉर्नर के डिफेंडर है, वैभव लेफ्ट कवर के डिफेंडर एंड तुषार यहाँ पे राइट कवर के डिफेंडर है। ऑक्शन में पुनेरी पलटन की टीम ने तीन डिफेंडर्स को खरीदा है। सबसे पहले ईश्वर जिनको नाइन लाख में खरीदा है, then यहाँ पे वाहिद जिनको 16.60 लाख में खरीदा है एंड आखिरी यहाँ पे हरदीप जिनको 9 लाख में खरीदा है। बात की जाए ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे दो ऑलराउंडर्स को खरीदा है, जिसमें एक बहुत ही बड़ा नाम है, उस ऑलराउंडर का नाम है मोहम्मद रेजा सादलू। इनको रिकॉर्ड ब्रेकिंग 2.35 करोड़ में पुनेरी पलटन की टीम ने खरीदा एंड मोहम्मद रेजा सादलू जो पटना पायरेट्स की टीम की तरफ से दो सीजन खेल चुके थे, अब यहाँ पे पुनेरी पलटन की टीम से खेलते हुए दिखेंगे। एंड मोहम्मद रेजा सादलू के आ जाने से पुनेरी पलटन की टीम बीस टीम बन चुकी है, because Sadlu एक रेडर के तौर पे भी खेल सकते हैं एंड एक लेफ्ट कॉर्नर का अच्छा खासा यहाँ पे डिफेंडर का ऑप्शन मिल जाता है। एंड दूसरे यहाँ पे अहमद मुस्तफ़ा इनामदार है जिनको 9 लाख में पुनेरी पलटन की टीम ने ऑक्शन में खरीदा है। तो यह है पुनेरी पलटन का पूरा स्क्वाड एंड कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको क्या लगता है पुनेरी पलटन की टीम कितनी स्ट्रॉन्ग यूनिट दिख रही है फजल के जाने के बाद, आ, क्या इनकी कमी खलेगी कि नहीं खलेगी, आप कमेंट में जरूर बताएगा। एंड बाकी टीमों के ऊपर भी वीडियो आ चुका है, अगर आपको देखना है तो उसका प्लेलिस्ट आपके लेफ्ट साइड पे शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप अपनी फेवरेट टीम का वीडियो देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.